Hello students, तो क्रैश कोर्स के इस वीडियो सीरीज में आज हम लोग refraction through single spherical surface पढ़ेंगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट है यह टॉपिक और इससे अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि सिंगल Spherical surface से refraction की स्थिति में mu two by V minus mu one by U equal to mu two minus mu one by R सिद्ध करें। Prove that mu two by V minus, ऐसे रहेगा question, prove that mu two by V minus mu one by U is equal to mu two minus mu one by R, जहां यू वी आर का अपना सामान्य अर्थ है। सामान्य अर्थ है मतलब V image distance, U object distance और आर radius of curvature है। Mu two refractive index of second medium, mu one refractive index of first medium. For a For a refraction through a single spherical surface, for refraction through single spherical surface, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लॉन्ग में पूछा जाएगा। Spherical surface, इसके लिए हम लोग आंसर करेंगे और आंसर में इतना बात जरूर लिखेंगे, let M N is a spherical surface having pole P and center of curvature C. It divide, यह डिवाइड कर रहा है दो माध्यमों को, it divide two mediums, two medium having refractive index mu one and mu two. दो माध्यमों को अलग कर रहा है जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू वन और म्यू टू है। A point object P, sorry, point object O kept on its principal axis. एक बिंदुवत ऑब्जेक्ट है जो कि इसके प्रिंसिपल एक्सिस पर रखा गया है। After refraction through spherical surface, after refraction through spherical surface, Its image is O dash. इसके बाद रे डायग्राम बनाएंगे, फिर कैलकुलेशन करेंगे। आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, हम रे डायग्राम फिर खींचते हैं। अब देखिए आपने क्या लिखा है, एम एन एक Spherical surface है जिसका pole P, centre of curvature C, radius of curvature R है। ये दो टाइप के मीडियम्स को अलग कर रहा है जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू वन और म्यू टू है। दो अलग अलग मीडियम्स को अलग कर रहे हैं। तो यही एक Spherical surface एम एन है। ध्यान रहे Spherical मिरर नहीं लिए कि एक तरफ से कलर कर दीजिए, ये ट्रांसपेरेंट सरफेस है, मतलब लाइट रे इस तरफ से इस तरफ जा सकती है। और इसका मिड पॉइंट कहीं होगा जो कि पोल होगा, और सेंटर ऑफ curvature और पोल को मिलाकर एक लाइन खींचेंगे तो वही लाइन इसका प्रिंसिपल एक्सिस कहलाएगा। आपको पता है कि रे optics में हम लोग पैराक्सियल रे के बारे में पढ़ते हैं, वैसे रे जो प्रिंसिपल एक्सिस के काफ़ी करीब है, ऐसे स्थिति में जो भी एंगल्स बनेंगे काफ़ी छोटे-छोटे होंगे। तो ये पोल हो गया, सेंटर ऑफ curvature जरूरत के अनुसार हम बैठाएंगे। एक ऑब्जेक्ट ओ यहाँ रखा हुआ है, इस तरफ के मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हम लोग म्यू वन ले रहे हैं और इधर के माध्यम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू टू है। मानकर चल रहे हैं कि mu two greater than mu one. दो अलग-अलग मीडियम्स हैं तो दोनों में से कोई एक रेरर दूसरा डेंसर होगा। अगर इक्वल होता तो फिर दो टाइप के मीडियम्स होते ही नहीं, दोनों सेम मीडियम हो जाता। तो यहाँ दोनों अलग-अलग मीडियम है। वो एक कोई पॉइंट ऑब्जेक्ट है जो कि इसके प्रिंसिपल एक्सिस पे रखा हुआ है। अब यहाँ से एक प्रकाश किरण लाइट रे इस टाइप से चली और Spherical surface के सरफेस पर, Spherical surface के सरफेस के क्यू बिंदु पर इंसिडेंट हुई। यह क्यू पॉइंट है। ओके, यहाँ पर पहुंचने के बाद अगर सेम टाइप का मीडियम होता तो ये इसी पाथ पे आगे बढ़ते जाती, अगर सेम मीडियम होता तब, दोनों का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दोनों तरफ का सेम होता तो। लेकिन यहाँ पर पहुंचने के बाद इस प्रकाश किरण का होना है refraction. refraction को समझने के लिए इस इंसिडेंट पॉइंट पे हमको चाहिए नॉर्मल। नॉर्मल के लिए Spherical surface के जिस पॉइंट पर नॉर्मल आप खींचना चाहते हैं उस पॉइंट को सीधे सेंटर ऑफ curvature से आप मिलाइए, क्योंकि Spherical surface के किसी भी पॉइंट पे नॉर्मल मतलब कि उस पॉइंट को सेंटर ऑफ curvature से जोड़ दीजिए।
तो ये हो गया सेंटर ऑफ curvature सी। और ये जो रेड लाइन है ये नॉर्मल खींचा गया है किस पॉइंट पर, क्यू पॉइंट पर। तो ये मेरा हो गया पॉइंट क्यू। अब यह रे रेरर से डेंसर में जा रहा है तो इस पाथ पर नहीं जाकर बल्कि बेंड करेगा। तो किधर ये मुड़ेगा, टुवार्ड्स द नॉर्मल। इस टाइप से ये नॉर्मल की ओर मुड़ गया। मुड़ कर ऐसे चला तो ये प्रिंसिपल एक्सिस के ओ डैश पॉइंट पे कट किया। एक खुद एक प्रकाश किरण इस ऑब्जेक्ट से जो होगा वह प्रिंसिपल एक्सिस खुद एक रे होगा, जिसका कोई refraction नहीं होगा, क्योंकि ये Spherical surface पर परपेंडिकुलरली आ रहा है। क्यों? क्योंकि पीसी जो लाइन है या लाइन ये सेंटर ऑफ curvature से पास कर रहा है, तो सेंटर ऑफ curvature से पास होते हुए कोई भी लाइन स्फीयर के सरफेस पर खींचिएगा तो वह स्फीयर के सरफेस पर परपेंडिकुलर होगा। मतलब ये पीसी जो लाइन है Spherical surface एमएन पर परपेंडिकुलर है। और अगर कोई रे किसी रिफ्रैक्टिंग सरफेस पर परपेंडिकुलर गिरती है तो वो सीधे पार कर जाती है, उसका कोई refraction नहीं होगा, ऐसा हम बतलाए थे। अब देखिए ये ओ ऑब्जेक्ट ओ डैश इसका इमेज, ये एंगल ऑफ इंसिडेंट हुआ आई, इसको आई लिखेंगे, इस एंगल को यह आई हुआ। यह एंगल ऑफ refraction नॉर्मल के साथ रिफ्रैक्टेड रे जो एंगल बनाया उसको आर लिखे। इस एंगल का नाम हमने अल्फा दिया, इस एंगल का नाम बीटा और इसका एंगल का नाम गामा। यह Q O C O dash. अब देखिए एक ट्रायंगल आपको दिख रहा होगा क्यू ओ डैश सी, तो यहाँ हम लोग लिखेंगे in triangle, in triangle Q O dash C, Q O dash C में angle beta is equal to gamma plus R होगा। क्यों? क्योंकि कोई भी exterior angle sum of two opposite angle के बराबर होता है, तो beta is an exterior angle, तो gamma plus R, beta equal to gamma plus R हुआ। तो लिख सकते हैं R is equal to beta minus gamma, number one. Now in triangle Q O C, now in triangle Q O C, Q O C में अगर बात करेंगे तो फिर से आई एक्सटीरियर एंगल है, तो I equal to alpha plus beta लिख दोगे, तो I is equal to alpha plus beta, ये नंबर टू हुआ।
अब Snell's law, from Snell's law, Snell's law का अगर मदद लेते हैं तो क्या लिखा जाएगा, मी वन, इधर के मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मी वन, दूसरे तरफ म्यू टू। लाइट रे जो है म्यू वन से म्यू टू में जा रहा है, तो mu one sine I is equal to mu two sine R यह होगा। और mu one sine I, sine I का वैल्यू देखो अल्फा प्लस बीटा है, तो sine alpha plus beta, sine alpha plus beta is equal to mu two sine R. Sine R क्या है, बीटा माइनस गामा है। अब आपको बतलाया गया है कि अगर थीटा काफ़ी छोटे हों, क्यों छोटे हों, क्योंकि पैराक्सियल रे के बारे में हम लोग अध्ययन कर रहे हैं। जो भी रे optics में हम लोग रे लेंगे सारा का सारा रे पैराक्सियल होंगे, मतलब very close to the principal axis. अगर यह रे काफ़ी करीब हो प्रिंसिपल एक्सिस के तो अल्फा बीटा गामा का काफ़ी छोटे होंगे। तो ऐसे स्थिति में हम लोग लिखेंगे if theta is a small, अगर थीटा स्मॉल है तो साइन थीटा थीटा के बराबर होगा, देन साइन थीटा जो होंगे थीटा के बराबर होंगे। लेकिन ये थीटा डिग्री में नहीं रेडियन में होना चाहिए, और जब थीटा रेडियन में होता है तो theta equal to arc by radius होता है, चाप बटा त्रिज्या होता है। तो साइन थीटा कब हो, कितना के बराबर होगा, थीटा के बराबर। कंडीशन है कि थीटा रेडियन में होना चाहिए। अब ऐसे स्थिति में इसलिए म्यू वन साइन थीटा को हम लोग लिखेंगे theta alpha plus beta is equal to mu two sine beta minus gamma को हम लोग लिखेंगे बीटा माइनस गामा। यहाँ से mu one alpha plus mu one beta is equal to mu two beta minus mu two gamma. Mu two gamma को इधर बुला लीजिए, तो mu one alpha plus mu two gamma is equal to mu two beta minus mu one beta. तो mu two minus mu one into beta लिख सकते हैं, बीटा लिख सकते हैं। अब आगे देखिए, यहां पर लिखेंगे म्यू वन अल्फा का मतलब होगा आर्क बाई रेडियस, तो QP by QP by OP, OP इसको लिख दीजिए, mu one alpha plus mu two म्यू टू और गामा है, गामा का मतलब Q P by P O, Q P by P O is equal to mu two minus mu one, mu two minus mu one और इनटू बीटा है, बीटा को लिखेंगे Q P by P C, Q P by P C. अब क्यू पी दोनों तरफ कॉमन है, क्यू पी दोनों तरफ कॉमन है तो क्या लिखा जाएगा, दोनों तरफ से कैंसिल हो जाएगा, mu one by O P plus mu two by P O dash, ये पी ओ डैश होता। Beta is equal to gamma is equal to हम लोग क्या लिखेंगे, ये क्या था, mu two minus mu one by alpha, alpha के लिए Q P by P O या ओ पी, और म्यू टू गामा के लिए पी ओ डैश, यह ओ डैश है। तो mu one by O P mu two by P O dash is equal to mu two minus mu one अब बाई पी सी। अब देखिए ओ पी से ओ का distance object distance, लेकिन ये इंसिडेंट रे के अपोजिट है, तो इसको लिखेंगे mu one by minus U plus mu two by P O dash को लिखें भी mu two minus mu one by R. P C R होगा जो कि पॉजिटिव होगा, पी ओ डैश भी होगा जो कि पॉजिटिव होगा। तो इसलिए क्या हो गया, mu two by V minus mu one by U is equal to mu two minus mu one by R. यही फार्मूला हम लोगों को लाना था, यही फार्मूला लाना था। तो ये refraction through single spherical surface देखे, इसी के मदद से हम लोग lens maker formula देखेंगे। वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है वो क्वेश्चन भी, लेकिन वो तभी बनेगा जब आपको सिंगल Spherical surface का फार्मूला आता होगा। मतलब ये फार्मूला अगर आप जानते हैं, इसका अप्लाई करना जानते हैं, तो फिर lens maker formula काफ़ी आसान है, जो कि उसको भी बार-बार पूछा जाता है। तो ये आज का काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। अगले क्वेश्चन, अगले वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे refraction through double spherical surface, और उसके उस स्थिति में हम लोग lens maker formula शो करेंगे। तो आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए।